नमस्कार मैं जितनेतर कुमार आप देख रहे हैं स्टेडी सफर तक दोस्तों बिहार के बितर दो दो लाक रुपे में IPS अधिकारी बनाये जा रहे हैं बिना किसी लिखित परिक्षा के वर्दी के साथ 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 जो IPS के अधिकारी के पास रिवॉल्वल हतियार होते हैं वो सब कुछ दिये जा रहे हैं मातर दो लाक रुपे में खुली छूट है कोई चाहे ले सकता है इस तरीके का IPS अधिकारी बनाने वाला जो ठगी गैंग है यह फर्जी गैंग है जब वो तब पकड़ा गया जब 18 साल के लड़के को वर्दी पहन करके घूमते देख पुलिस ने ध जा करके पता चलता है कि यह एक ऐसी ठगी गैंग है एक ऐसी कहानी है जो नौकरी के नाम पर भोले भाले लोगों से दो दो लाक रुपे ठग रही है अब यह जो लर्का होता है मितलेश कुमार जो फरजी IPS बना गूम रहा था इसके उम्र मातर 18 वर्स होती है 18 वर्स में एक लड़का IPS बन जाता है और सोचने की बात यह एहरानी की बात यह कि वर्दी पहन करके अपने घर जाता है घरवालों को दिखाता है और फिर 30,000 रुपया की महांग होती है ठगों ने कहा था कि नौकरी लगने के बाद 30,000 रुपया और देने होंगे तो मितलेश को 30,000 पर काफी तेजी से वाइरल हो रहा है वीडियो में दिख रहा है कि कैसे वो मितलेश जो है उसको ठाने में इंट्री कराई जा रही है और जब ठाने के भीतर अंदर के तरफ को बढ़ता है तो तमाम सारे लोग कहते हैं कि आये सरे वेलकम आपका स्वागत है पीछे से एक आ आद्यम से सारी बाते आपको बताएंगे वीडियो में बने रही है यह जो ठागी गाइंग है वो बिहार में इस तरही के से एक्टिव है कि नौकरी के नाम पर कुछ भी बेचने को तयार है अब सोच के दखिए कलपना करके देखिए कि यूपेस जैसी कठीन परिक्षा के किसी को आइपेस अधिकारी जैसे पद मिल पाता है एक ऐसे को धुरंदर प्रहा – जो आइपेस के सपना देखने वाले प्रहाय तक छोड़ देयते हैं ॕड़ते खिण तक जाते है यह बड़ सकत है सब कुछ 2 लाक रुपया मिल सकता है जो मितलेश कुमार को मिला इसको इस पता भी नहीं है कि आई पेशका मतलब क्या होता है और यस कि इतनी बड़ी रइंक होती है मातर 18 वर्ज का लर्का और नौकरी के नाम पर 2 लाक रुपए जो अपने मामा से ले करके दे चुका था इस ठगी के अंको वीडियो जो है एसके रिंग के उपर आपको दिखा सकते हैं Ideally अइजल सर् Views मिचलीष कुमार, पिता का नम है घर का नाम है कौन स्ताना है हल्सी कहा यंबर भर्धी कहां तुम को भह हैं क्या मामला कौन दिया क्या बोला अच्छा तो दो लाख रुपय तुम दे दिया कब एक महिना पहले तो यह बर्दी आज तुमको कहां दिया कब आज चार बुचा कहां पे घर पे पूरी कहाने आपको बताते हैं कि यूवक का नाम मिठलेश होता उसके उम्र 18 वर्स होती है लकी सराय जीले के हसली थाना चेतर के गोवर्धन बिगा इलाके का रहने वाला इलरका होता है और तमाम सोसल साइट्स के उपर जो खबरे वायरल होती है उससे यह पता चलता है कि ज मिठलेश को धर्दबोचा और सेकंदरा चौकी पुलिस सेस्टेशन ले करके चलियाए तभी मिठलेश के पास से एक बाइक मिली 200 रुपिया मिलता है और जो मिला बर्दी और बर्दी के साथ एक गन जो कमर पे उखोशी जाती है पूस्त आज के बाद मिठलेश ने पूरी क खेरा के रहने वाले मनोस सिंग से हुई थी ओ मनोस सिंग जो ठगी गैंग का हिस्सा है मनोस सिंग ने ही यूवक से बताया था कि कथी तौरबे यह यूवक का कहना है मिठलेश कुमार का कहना है कि मिठलेश को कहा था कि तुम पैसे दो तुम्हें नौकरी देंगे मिठलेश पुलिस के दारण वीडियो बनाये गये उसका वाइरल किया गया वह सबसे बराव सवाल होता है क्योंकि सबी को ये बात बताया जाता है कि जो कम उम्र के जो लोग होते हैं बच्चे उनके वीडियो फोटो जो है सोसल वीडिया पर नहीं आना चाहिए उनका चेहरा रिवील न साथ कैसे कोई कैसे कर सकता है बांकि सोचल मेडिया के ओपर क्या कुछ लिखता है क्या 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 अधिकारी बने की कुछा खेटकर और फे लास तक जूट बोलती रही और जूट ही बोलती रहेगे अभी तक भी उसका केस चल रहा है अधिकारी बने बैठे हैं इस बाद का खुलासा लागातार हो रहा है और इसके बाद अधिकार कोई कारवाई नहीं होनी चाहिए इसके साथ पहले भी धोका हो चुका है इसके भोलीपन का फाइदा लोग उठाकरके दो लाक रुपेन से ठंग ले गए हैं इस तरीके की कॉमेंट आता है बागे बहुत सारे तमाम सारे कॉमेंट्स होते हैं जो मिद्लस कुमार के कुछ पक्षि में भी होता है यह कि यह भी लिखता है कि कोई बात ने एक्जांग एसे कॉमेंट्स होते हैं जो उसके बाद सोचल मेडिया पर जाकर कि इस वीडियो को देख सकते हैं बाखी इस तरह के एक बात और व्यक्ति कहता है कि लड़के को सम्मान सही छोड़ना चाहिए इसको भोलेपन के फाइदा जो व्यक्ति उठाया है इसका भोलेपन का उसको चल महत्मुन बाते एक बैक्ति निका और स्कूल में अगर बहतर सिक्षा मिल पाता साइद अधिकारियों से पर्चे कराया जाता तो साइद इस बक्ति को पता हो ता कि प्रिक्षा देने के बाद कोई IPS अधिकारी बनता है दो लाक रुपिय में IPS जैसा पत पाना बहुत मुश्क परिवार से आता है तो ऐसे में गरीब परिवारों में नौकडी पाने की जो आश्में लोग कुछ भी करने को तयार होते हैं जमीन बेचने को भी तयार होते हैं बाकि बिना चुनाओ जिते जम मंत्री बनाया जा सकता है तो बिना यूप्यसी है बिना पड़ेली के IPS अधिक आति-ककारी क्यों नहीं बना जासकता है यह अपर कुछ भी हो सकता है, हमारे पाल्ट्ू जेसा कुछ भी करवा सकता है, इस तरह के तंज एक बत्राइधि लिध्यक लिखते हैं, तो कमाम सारी चीजे हैं, कमाम सारी चीजे हैं आड़े से सोसल बेटिय आरिम यूपर, बाकि सबसे बड़ी बात यह है कि एजुकेशन का सवाल है अपने इसलिए में सच्छा ब्रवस्ता उतनी बहतर नहीं होती है जिसके वज़े से लोग इतना जागरूप नहीं है उनको पता नहीं होता है उनको ऐसा लगता है कि किसी अच्छे वक्ति को दिया है साइद नौकरी मिल जाएगी लेकिन पैसे के बलपे नौकरी कभी भी नहीं लेनी चाहिए क्योंकि वह हमेशा आपके साथ ने कभी भी इस चीज का भंड़ा खूट सकता है और कभी भी उसका सज्जो है लोगों के सामने आ सकता है तो महनत करना चाहिए खुब लगन से पढ़ाई करनी चाहिए और अपना हग का सवाल देखना चाहिए अपने सिस्टम से सरकार से सवाल उठाने चाहिए पूचिने चाहिए कि जब हम टेक्स देते तो हमारे समाज के बच्चों को पढ़ने के लिए उतनी बहतर सिक्षा क्य केवल खुद हम सकता यजाला उसका है कि सावास्ता तो लोग वोट ने तेंगे तो अपना मुद्धा जाती धरम से हट करके स्वास्ति शिップ्भ यह जरून मुद्ध holy성 इसे बूंड़ा सकता किवाल फाइदा पहुबच चाहिए उसी आम लोग कि कोई वैलाने है बाकि इस वीडियो के बारे में आपकी कहा रहा है अपना कमनेट जरू कीज़ेगा वीडियो को लाइक कीज़ेगा चैनल को सब्सक्राइब कीज़ेगा और वीडियो को शेर जरू कर देज़ेगा जहीं जाब